Jai Hind साथियों, नमस्कार। सैनिक समाचार इंडिया में आपका स्वागत है। साथियों, one rank one pension two का एरियर तभी मिलेगा जब आपका Corrigendum PPO जनरेट हो चुका होगा। कुछ एक डिफेंस पेंशनर्स का जो स्पर्श से पेंशन ले रहे हैं उनका Corrigendum PPO पहले ही जनरेट हो चुका है और उनको OROP 2 की एरियर की पहली किस्त भी आ चुकी है। लेकिन कई पेंशनर्स ऐसे हैं जिनको अभी Corrigendum PPOs के मैसेज आ रहे हैं, तो उनको आने वाले कुछ ही दिनों में OROP का एरियर मिलने की पूरी संभावना है। तो आज हम इस वीडियो में ये जानेंगे कि यदि आपके पास में इस प्रकार का एसएमएस आता है जिसमें ये लिखा रहता है कि आपका Corrigendum PPO जनरेट हो चुका है, उसको डाउनलोड कर लीजिए, तो आपको डाउनलोड किस प्रकार करना है उसका पूरा तरीका मैं आगे इस वीडियो में दिखाऊंगा। पहले हम इस मैसेज को समझ लेते हैं कि इसमें क्या जानकारी दी हुई रहती है जिसे आपको समझना जरूरी है। सबसे पहले आपका नाम रहेगा, उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे कि पेंशनर आईडी और PPO नंबर सेम होता है। इसमें कहा गया कि आपका जो Corrigendum PPO है वो जनरेट हो चुका है और ओरिजिनल PPO है वो भी सेम ही रहता है। स्पर्श से पहले ओरिजिनल PPO और Corrigendum PPO के नंबर अलग होते थे, लेकिन स्पर्श के आने के बाद जो आपका ओरिजिनल PPO नंबर है वही आपका Corrigendum PPO नंबर भी होगा। इतना होगा कि जब भी Corrigendum PPO जारी होगा तो उसका सीरियल चेंज होगा, Corrigendum PPO number one two three four five इस प्रकार। तो इसमें कहा गया है कि आपका ओरिजिनल PPO के अगेंस्ट Corrigendum PPO जनरेट हो चुका है और आपको इंटाइटलमेंट और PPO download करने के लिए स्पर्श की वेबसाइट पे लॉगिन करके और वहां से आपको डाउनलोड करना है। तो आगे हम यही जानेंगे कि किस प्रकार लॉगिन करना है और कहां से आपको Corrigendum PPO download करना है। तो इसके लिए सबसे पहले आपको स्पर्श की वेबसाइट को ओपन कर लेना है। यदि आप मोबाइल में ओपन कर रहे हो तो यहाँ पे तीन लाइन पे क्लिक करते हुए आपको डेस्कटॉप व्यू के ऊपर क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आपको डेस्कटॉप व्यू दिखाई देगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है ताकि वेबसाइट क्लियरली आपको विजिबल हो। उसके बाद क्या करना है, आपको लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद अपना यूजर नेम डालना है, उसके बाद पासवर्ड डालना है और फिर ये कैप्चा जो आपको दिखाई दे रहा है उसको नीचे एंटर करने के बाद लॉगिन के ऊपर क्लिक कर देना है और आप स्पर्श में लॉगिन हो जाएंगे। तो सक्सेसफुल लॉगिन होने के बाद होम पेज पे इस प्रकार आपको आइकन दिखाई देंगे। तो यहाँ पे आपको एक मेनू दिखाई देगा पेंशन स्लिप। इससे पहले यहाँ पे पेंशन पेमेंट ऑर्डर भी लिखा हुआ नज़र आता था, लेकिन अब उसको हटा दिया गया है। यहाँ पे केवल आपको पेंशन स्लिप लिखा हुआ नज़र आएगा। तो आपको पेंशन स्लिप के ऊपर क्लिक करना है। ये करने के बाद यहाँ पे आपको पेंशनर Corrigendum PPO के ऊपर क्लिक करना है। पेंशनर Corrigendum PPO पे क्लिक करते ही आपको नीचे पेंशन पेमेंट ऑर्डर इसकी पीडीएफ देखने को मिलेगी। आपको इसको ओपन और डाउनलोड करने के लिए इस पीडीएफ के ऊपर क्लिक करना है। ये आपके सामने इस प्रकार दिखाई देगा ओपन, तो आपको ओपन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओपन पे क्लिक करोगे आपके सामने आपका Corrigendum PPO download हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद आपको देखना है कि आपकी पेंशन में कितना रिवीजन हुआ है। आपको OROP 2 की टेबल के साथ मैच करना है कि आपका रिवीजन सही हुआ है या नहीं। तो अब हम ओपन कर लेते हैं और उसके बाद जो OROP 2 का रिवीजन डिटेल है उसको चेक कर लेते हैं। तो साथियों यहाँ पे आप गौर करें, इस PPO में पेंशनर को सर्विस पेंशन भी मिल रही है और उसके साथ साथ डिसेबिलिटी एलिमेंट भी मिल रहा है। तो इसमें जो करंट पेंशन थी OROP 2 के रिवीजन से पहले, वो सर्विस पेंशन थी अठारह हज़ार चार सौ सत्ताईस रुपये और परमानेंट डिसेबिलिटी एलिमेंट था पाँच हज़ार पाँच सौ उनतीस रुपये। OROP 2 के बाद रिवाइज जो न्यू वैल्यू है वो सर्विस पेंशन अठारह हज़ार चार सौ सत्ताईस रुपये से बीस हज़ार एक सौ सात रुपये हो चुकी है और परमानेंट डिसेबिलिटी एलिमेंट पाँच हज़ार पाँच सौ उनतीस रुपये से छः हज़ार तैंतीस रुपये पर मंथ हो चुके हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं नीचे revised entitlements are published post OROP implementation, यानी ये OROP 2 का Corrigendum PPO है। अब आप जितना डिफरेंस है उसको मल्टीप्लाई कर सकते हो जितने महीने का आपका एरियर बन रहा है, और उसके ऊपर डियरनेस रिलीफ को भी कैलकुलेट कर सकते हो। यहाँ आप देखेंगे पीरियड ऑफ ग्रांट में क्लियर लिखा हुआ है फर्स्ट जुलाई 2019 से लाइफ टाइम के लिए OROP 2 की जो सर्विस पेंशन और डिसेबिलिटी पेंशन रिवाइज यहाँ पे की गई है, और इसी के मुताबिक अब पेंशनर को जो न्यू वैल्यू यानी रिवाइज पेंशन है उसके मुताबिक पेंशन मिलेगी और एरियर के ड्यूरेशन का पूरा OROP 2 का एरियर मिलेगा। तो इस प्रकार मैंने आपको OROP 2 का Corrigendum PPO download करने की जानकारी दी। आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एवं शेयर कर सकते हैं और चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए Jai Hind, जय भारत, वंदे मातरम।